साथियों डेरी सेक्टर में जिन पशुपालोकों को लाब हो रहा है उसमें से जादातर छोटे किसानी है किसी के पास तीन पशुई हैं, चार पशुई हैं, किसी के पास पाँच, किसी के पास साथ और ऐसा करीब करीब पूरे देश में ही है यहां कच्की बन्नी भैस यह हमारी बन्नी भैस तो दुनिया में अपना नाम कमा रही है कच्क में तापमान चाहे 45 डिगरी हो या फिर तापमान सुन्य से नीचे हो बन्नी भैस आराम से सब कुछ सहती है और बाद मौच से रहती है इसे पानी भी कम चाहिए और चारे के लिए वो दूर दूर तक चल चल करके जाने में बन्नी की भैस को कोई दिकप नहीं होती है एक दिन में यह भैस आवसतन करीब करीब 15 लीटर दूद देती है और इससे सालाना कमाई दो से तीन लाख रुपे तक की होती है मुझे बताया गया है कि अभी हाल में ही एक बन्नी भैस पांच लाख रुपिये से भी जादा में बीकी है देश के और लोग सुनते होंगे उनको आश्यर होगा बन्नी की बैस पांच लाग रुपिया यानि जितने में दो छोटी कार खरीद हैं इतने में बन्नी की एक भैस मिलती है साथियों साल 2010 में बन्नी भैस को राष्ट्रिय माननेता भी मिली थी आजाती के बाद भैस की ये पहली ब्रीड थी जिसे राष्ट्रिय स्तर पर इस तरह की माननेता मिली साथियों, बन्नी बैंस के दूद का कारोबार और उसके लिए बनी विवस्ता यहां कश्मे बहुत सफल रही है देश में बाकी जगह पर भी दूद उत्पादक और दूद का व्यवसाय करने वाला प्राइवेट और कोपरेटिव सेक्टर दोनों एक दूसरे से जुड़े हैं और एक बहतरिन सप्लाई चेन उनने खड़ी की है इसी तरह फल सब्जी से जुड़े व्यवसाय में भी जादातार बाजारों पर सरकारों का सीधा दखल नहीं है साथ क्यों यह उदान में विस्तार चे इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आजकल दिल्ली के आसपास किसानों को ब्रमित करने की बड़ी साजिस्ट चल रही है उन्हें डराया जा रहा है कि नए क्रुशी सुधारों के बाद किसानों की जमीन पर दूसरे कबजा कर लेंगे भाईयों बहनों मैं आप से जानता हूं क्या कोई डेरी वाला आप से दूज लेना का कॉंट्रेक करता है तो आपकी गाईब्यास ले जाता है क्या कोई फल सब्जी खरने का उद्यम करता है तो क्या आपकी जमीन ले जाता है क्या आपके प्रपर्टी उठाके ले जाता है क्या साथियों हमारे देश में डेरी उद्योग का योगदान क्रशी आर्थे ववस्ता के कुल मुल्य में 25 प्रतिसत से भी जादा है ये योगदान करीब करीब आठ लाख करोड रुपिय होता है दूद उत्पादन का कुल मुल्य अनाज और दाल के कुल मुल्य से भी जादा होता है इस ववस्ता में पशू पालकों को आज़ादी मिली हुई है आज देश पूछ रहा है कि ऐसी ही आज़ादी अनाज और दाल पैदा करने वाले छोटे और सिमान किसानों को क्यों नहीं मिलनी चाहिए साथ क्यों हाल में हुए कुरुशी सुधारों की मांग बर्सों से की जा रहे थी अनेक किसान संगठन भी पहले ही मांग करते थे कि अनाज को कहीं पर भी बेचने का विकल्प दिया जाए आज जो लोग भी पक्षमे वैट कर किसानों को ब्रमित कर रहे हैं वो भी अपनी सरकार के समय इन कुरुशी सुधारों के समर्धन में थे लेकिन अपनी सरकार के रहते वो निरने नहीं ले पाए किसानों को जुठे दिला से देते रहे आज जब देश ने यह इतियासिक कदम उठा लिया तो यही लोग किसानों को ब्रहमित करने में जुट गए हैं मैं अपने किसान भाई बहनों से फिर एक बार कह रहा हूँ बार बार दोहराता हूँ क्योंकि हर संका के समाधान के लिए सरकार 2400 गंटे तयार है हमारी सरकार की सरवोच्च प्रात्विक तवमस एक रहा है खेती पर किसानों का खर्च कम हो उन्हें नए नए विकल्प मिले उनकी आए बड़े किसानों की मुश्किले कम हो इसके लिए हमने निरंतर काम किया है मुझे विश्वास है हमारी सरकार की इमानदार नियत हमारी सरकार की इमानदार प्रयास और जिसको करीब करीब पुरी देश ने आशिरवाद दिये है देश के हर कौने के किसानों ने आशिरवाद दिये है मुझे विश्वास है कि किसानों के आशिरवात की ये ताकत बेश भर के किसानों के आशिरवात की ताकत जो ब्रह्म फ्यलाने वाले लोग है जो राजरीती करने पर तुले विये लोग है जो किसानों के कंदे पर बंद्लू के फोड़ रहे हैं बेश के सारे जांगरु किसान